मैं उमीद करते हूं कि आप Part 1 देख के आ रहे हैं अगर नहीं देखा तो Part 1 का लिंक डिस्क्रिप्सन बॉक्स में जाए वड़ापर से देख के आईए और हाँ सभी नोर्स डाउनलोड करने के लिए मेरे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में चेक आउट करिए साथ इसाथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर लीजिए तो चलिए इस्टार्ट करते हैं टॉपिक है दे रेडिंग मैन्या फ्रो दे 17th एंड 18th सेंचूरी लेटरेसी रेट वेंट अप मूस्ट पार्ट अप दे यूरोप यानि कि 17th और 18th सेंचूरी में जो लेटरेसी रेट है यूरोप में वो बढ़ गई थी यह लेटरेसी रेट बढ़ने का कारण है कि जो चर्जेस लोग है न उन्होंने सेट अप कर दिया उस्कूल विलेजिस में और यह लोग एजूगेशन देना स्टार्ट कर दिया है तो पीजेंस एन आर्टिसन यही कारण है कि 18th सेंचूरी में जो लेटरेसी रेट है वह 60-80% बढ़ गई थी यानि कि पुपल लोग और बुक्स की दिमान करने लगे जब ज़्यादा बुक्स की डिमान होई तो पनिख यानी कि बहुत ज्यादा बुक का पब्लिशिं स्टार्ट हो गई यही नहीं, बल्कि जो book seller है, वो लोग hired करते थे peddlers को, कि वो book को बेच पाएं अलग-अलग गाओं में. और यह लोग book बेचने के लिए अपने साथ ले जाते थें, जैसे कि almanats, ritual calendars, ballads और cocktails. पेडलर्स क्या होता है, people who travel around and sell things, यानि कि ऐसे लोग जो घुम-घुम कर कुछ बेचा करते हैं. In England, penny chapbooks were carried by petty peddlers known as a chapman. इसका मतलब है कि England में जो penny chapbook है, उसको carried करते थे petty peddlers, जिसको हम जानते थे chapman के नाम से. और chapbook को बेचा जाता था एक penny में. penny क्या है, penny currency है, और यह जो chapbook थी, उसकी जो quality थी, poor quality और paper थी. इसी कारण यह बुक सस्ती हो जाते थी, जिससे poor could buy them. Same, France में भी एक book को print किया गया, जिसका नाम था, Billet the Cube Leo, उसका भी जो paper quality था, वो poor था. इसी कारण यह भी बुक सस्ती हो गई और गरीब लोग खरीत पा रहा थे. Then, there were the romances printed on four to six pages, और more substantial histories, जिसमें past के बारे में बताया गया था, यानि कि past की कहानिया थी. Early 18th century, जो periodical praises है, उन सबने published किया current affair plus entertainment, और जो अपना newspaper and journal है, उन सबने published किया war plus trade news के बारे में, और developments in other places के बारे में. और कुछ ideas of scientists and philosophers हैं, जैसे कि अपने scientists हो गएं, Sir Isaac Newton, Voltaire, Jean Jacobs, Rousseau, अब बात करते हैं, Tremble, therefore, Terrence of the World. By the mid 18th century, many believed that books could change the world, यानि कि mid 18th century में, लोग विश्वास करते थे कि जो books है, वो पुरे संसार को change कर सकती है. Louis Sebastian Merzier, यह believe कर देते कि जो print है, उसके पास इतनी power है, कि यह despotism को end कर सकती है. Despotism का मतलब होता है, a rule where there is no control over rulers of power, यानि कि यह एक ऐसा rule है, जहाँ पर rulers की power ही control में नहीं है. Despotism की meaning लिखनी हूँ एक्जाम में, तो यह NCRT वाला लिखेगा, इससे 1% भी marks नहीं कटेंगे. Louis Sebastian Merzier, यह भी मान देते कि जो printing pressed है, वो most powerful engine है, progress and public opinion के लिए. और यह force that will be shifts कर सकता है, despotism way को. और Louis Sebastian Merzier थे, यह एक French knowledge थे, इनी सब को मानते हुए, Louis Sebastian Merzier ने एक statement दी, tremble therefore tarants of the world, tremble before the virtual writer. इसका मतलब है कि जो print है, यह एक ऐसा tool है, जो society में dictatorship को पूरी तरह से खतम कर सकता है, इसमें इतनी ज़्यादा power है. बात करते हैं, print culture and the French revolution. Many historians का ऐसा मानना है कि जो French revolution occurred हुआ है, यह हुआ है print culture की वज़े से. Three types of argument have been usually put forward. तो बात करते हैं पहली connection की. It is a popularized, the idea of thinker. इसका मतलब है, print से जो thinker के idea है, वो popularized होते हैं, क्योंकि thinker जो भी सोचते हैं, वो उसे published कर देते हैं. जब यह print हुए material पढ़ते हैं, तो उनके विचार change हो जाते हैं. ओल्टेयर, Arctic church and despotic power. इसका मतलब है कि जो ओल्टेयर है, अपनी writing में challenge किया गरते थे, church and despotic power को. बात करते हैं second connection की. Created new culture of dialogue and debate. इसका मतलब है कि print को पढ़कर society में changes आ रहे हैं. New culture of dialogue हो रहे हैं and debates भी create हो रहे हैं. Simple सी बात है, चोटी-चोटी बात पर लोग सवाल जबाब करने लगते थे. Connection number third के बात करते हैं. Literature mocked and criticized government. इसमें क्या होता है? 1780s में जो some writer यानि की writing थी, वो criticize कर रहे थी government and monarchy को. CDC बात है, जो some writers हैं, वो directly government और monarchy के बारे में सही गलत लिख देते थे. इनी सब situation के बाद society को तीन हिसे में बाड़ दिया गया. Clergy, Nobility and commoners. जहां पर clergy और nobility को rights तो मिल रहे थी, उनके privilege तो मिल रहे थे. लेकिन commoners को यह सब नहीं मिल रहा था. उनकी condition बहुत खराब हो चुकी थी. उनसे ज़्यादा taxes भी लिया जा रहा था. और सबसे बड़ी बात यह है, कि जो commoners थें, वो तो गरीब ही थें. तो इन लोगों के साथ बहुत अत्याचार हुआ. तो जब common people ने आवाज उठाए, तब यहाँ पर French Revolution start हुआ. ऐसा माना जाता है. अपनी अगली topic है, the 19th century. बात करेंगे children, women and worker के बारे में. Late 19th century में, primary education को compulsory कर दिया गया है. Primary education का मतलब कि जो schools होते हैं. Children become literate, यानि कि बच्चे अब पड़े लिखे हो गएं. तीधा सा मतलब है कि जब school खूलेंगे, तो बच्चे पड़ेंगे और literate हो जाएंगे. और यह जितने भी children थे, यह बन गए new readers. अब जब बच्चे literate हो गएं, तो जो industries लोग हैं, उन लोगों ने स्टार्ट कर दिया publishing. क्या करना? टेक्स्ट बुक को. टेक्स्ट बुक को प्रिंटिंग करना इस्टार्ट कर दिया. जिससे क्या हुए कि children's a press को set up किया गया फ्रांस में 1857 में. Children's a press क्या क्या पब्लिक करती थी? बुक्स, पेरिटेल्स, वॉक्टेल्स, और जो अपने green brother जर्मेनी में थे हैं, वो फॉक्टेल्स को गेदर किया गरते थे, पीजिन से. उसके बार जितने भी फॉक्टेल्स थे, उसको एक इस्टोरी में, यानि कि एक बुक्क में ही पब्लिष्ट कर दिया करते थे. उन्होंने 1812 में बुक्क को पब्लिष्ट की थी. यही नहीं, बलकि उस समय, नेसेस्री कर दिया गया है कि रिमूब कर दो जितने भी objectionable content है, यानि कि harmful content है, जो बच्चों को suitable नहीं है, और illights लोग को, यानि कि rich people को suit ना करे, और बच्चे के लिए या harmful है, तो इसको हटा दिया जाए books में से. उमिन भी एक important reader बन गई, साथ ही साथ एक अच्छी writer भी बन गई, और books को available कर दिया गया, पेनी में जिन जैसे कि manuals में आ गया proper behavior, housekeeping, proper behavior में कि मतलब कि आपको घर में कैसे रहना, आपका behavior, आपका स्वबाव कैसा होना चाहिए, housekeeping में कि आपको घर में कैसा रहना चाहिए, कि इसके साथ कैसा बेवार करना चाहिए, यह सब books में printed हुआ करता था, उसके बाद 19th century जब novels लिखे जाने लगें, तो women's one of the most important reader बन गई, और कुछ समय बाद women become a famous writer बन गई, जैसे कि जानी आउस्टन, George Elliot and Brown sisters, lending libraries जो इंग्लेंड में है, यह become important place बन गया educations के लिए, जैसे कि इसमें जाते थे, white collar workers के लोग, artisans, middle class के लोग, तो white collar workers का मतलब जिसमें आते हैं lawyer, doctor, professional, अब बात करते हैं further innovations के बारे में, 19th century जो Richard M. हो, New York से थे, उन्होंने इंप्रूप्ट किया power driven cylindrical presses को, यह machine print कर सकती थी 8000 seat per hour में, और यह presses बहुत useful था, और printing newspaper करने के लिए, उसके ब टाइम, यानि कि एक समय पे 6 color print कर सकता था, ट्वेंटीन सेंचूरी में, इलेक्रिकली ओपरेटिट प्रेस को, श्टार्ट किया गया, operate करना, सम मोर डेवलेप्मेंट भी किया गया, उसके बाद इंप्रूप्मेंट भी किया गया, जैसे की feeding paper, plates, paper reels, कुछ ऐसा दिख रहा जैसे की book jacket or dust cover का अविस्कार किया गया, book jacket or dust cover का मतलब है कि जैसे आप book पे अपनी चाड़ाते हो न कबर कुछ ऐसा ही दिखने वाला book jacket or dust cover था, 1930 में एक one set था great depression का, इसकी वज़े से जो publisher है, उसने सस्ती सस्ती book को बनाने लगा, यानि कि cheap paperback edition, अभी तक हम सभी लोग airjog print, इसका मतलब है कि print से पहले manuscript, यानि कि इसमें हम जानेंगे कि manuscript कैसा था, print से पहले, simple सी बात है, जब print नहीं आया हुआ था, इंडिया में, तो manuscript कैसा था, इंडिया में, आइए जानते हैं, इंडिया के past old edition of handwritten manuscript धेर सारी थी, संस्क्रीट में थी, Arabic, Persian, as well as, वनाकुला language में भी थी, वनाकुला language का मतलब है कि मातरबासा, तो आप लोग comment करके बताओ कि हम लोगों की मातरबासा क्या है, manuscript को copy यानि कि बनाया जाता था, hand made paper और palm lips पर, manuscript को अच्छा यानि कि beautiful illustrate करने के लिए हम लोग क्या करते थे, कि दो लकडियों के बीच में, manuscript को दबा दिया क करते थे या फिर सिल दिया करते थे साथ में, manuscript को कुछ drawbacks भी थे, manuscript generally expensive थी, और यह hard था preserve करना long time के लिए, preserve का मतलब की सुरक्षित रखना, साथी साथ यह manuscript fragile भी थी, यानि कि wake थी, कमजोर थी, और यह difficulty task था, transport करने के लिए, और carry around, यह भी जान लेते है, school in Bengal, school को developed किया गया बेंगॉल में, student बुक को नहीं पढ़ पाते थे, teacher बुक को पढ़ कर उन लोगों को सुनाता था, तो यह लोग लिखा करते थे, यानि कि लिखना सीख रहे थे, तो इसते क्या हुआ करता था, कि कुछ लोग लिट्रेट हुआ करते थे, without any reading of the books, print comes to India, और यह जानते हैं detail मे 16th century, Portuguese missionaries ने introduce किया था, first printing press गोवा में, 1674, Jesuit press सीखे हुए तो कौन कानी, और उन्होंने 50 बुक को प्रिंट किया था, कौन कानी, and Canara language में, 1579, Catholic priest ने first Tamil book को प्रिंट किया था, कोची में, 1710, Dutch Protestant missionaries ने print किया था, 32 Tamil text को, then 1713 में, first Malayalam book को प्रिंट किया गया, James Augustus Hickam, 1780, उन्होंने इडिटिंग स्टार्ट के Bengal Gadgets के, Bengal Gadget एक commercial newspaper, यानि कि बिकाव newspaper था, to all, यानि कि सभी के लिए था, इसमें published किया करते थे, advertisement, news about sales and purchase of slips, फिर, जब ही के, gossip about East India Company official के बारे में, publishing start के, तो जो गुवर्नर जनरल वारिंग है, वो गुस्सा करते थे ही के पर, गुस्सा इसलिए गरते थे, क्योंकि इनके बारे में भी newspaper में छाप दिया करते थे, Then, India also started publishing newspaper, first weekly बंगाल गेजेट, गंगा भठ्ट अचार्या के द्वारा, जिसको हम जानते थे, राम मोहन रॉय के नाम से, प्लीज मेरे बाई, अब तो बीडियों को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करते हो, बहुत महिनत लग जाती ही यहां तक बनाने में, अब चलते हैं अगली topic पे, religious reforms and public debates, जब people लोग स्टार्ट कर देते हैं, reading the idea of reforms को, तो जो social evils लोग थे हैं, वो स क्रिटिसाइज कर रहे थे, social evils का मतलब की समाजिक पूरूतिया, कुछ तो ऐसे भी थे, जो यूज कर रहे थे, counter the claim of reforms को, राम मोहन रॉय, एंड उनके reforms के ब राम मोहन रॉय, 1821 से published किया करते थे, संबात कमोडी को, और उन्होंने opposed किया Hindu orthodoxy को, समाचार चंदरिका को लांच करकर, 1822 से 2% newspaper को published किया गया, पहला का नाम था, जामी जहान नमा, एंड दूसरा है, समसूल अकबार, और इसी same year में गुजराती newspaper को लांच किया गया, जिस सिंपल सा बोले, a body of Islamic law, उलामा का डर क्या था, उनका डर यह था कि Muslim dynasty collapsing, यानि कि गेर न जाए, उनका यह भी डर था, अगर यह लोग कॉलोनाइजर हो गए, तो यह भी हो सकता है कि Muslim personal law change हो जाए, यूस, cheap lithographic presses, to public book and fatwas को यूस किया गरते थे, पत्वास क्या है, legal document, साथी साथ, Hinduism and prints के बारे में भी बात कर लेते हैं, हिंदूस, print technology जो थी, वह encourage करती थी, reading of religious text को, in the vernacular language, यानि कि local language में, 1810 में, first print की गई, रामचरित मानस, जिसको लिखा गया था, तुलसी दास के द्वारा, और यह release हुई थे, कलकट्टा में, later, 19th century, lithographic books की पूरी बार आचुकी थी, यानि कि इतनी सारी book आचुकी थी, North Indian market में, और यह book cheap थी, यानि कि तस्ती थी, 1880 से, नवल की सोर प्रेज, जो कि लखनों में, और साथ ही साथ, स्री वेंकते स्वर प्रेज, जो कि बॉंबे में, उन सब ने श्टार्ट किया, पब्लिसी, number of religious texts in वर्ना कुले लैंग्वेज, वर्ना कुले लैंग्वेज का मतलब भी, local language, simple सा बोलो, नवल की सोर और स्री वेंकते स्वर प्रेज, यह सब लोग पब्लिस कर रहें थे, धार्मिक किताबे, local language में, यही नहीं, बलकि यह book अलग-अलग स्थानों से खरीदी जाने लगी है, और यह book, illetrate लोग की द्वारा भी पढ़े जाने लगा, man and woman, illetrate का मतलब की जो पड़े लिखे नहीं है, इनी की वज़े से जो धार्मिक book हैं, वो बहुत बड़ी मातरा में फैल चुकी थी, लोगों के सामने, प्रिंट की सबसे अच्छी बात ही है, कि वो सभी की मदद करकर सभी को साथ में लाई, और एक different communities का अविसकार की, यानि की formation, तो चली अग साती सात, देनिक जीवन के बारे में भी जानना चाते थे इस books में, मेरा मतलब है कि पढ़ना चाते थे, यही सब देखते देखते एक literature को developed किया गया यूरोप में, जो कि इनकी जरूरतों यानि की needs को पूरा कर सकता था, उसके बाद एक new form of literature इंटर कर गया world में, reading में जैसे की lyrics, short stories, essay related to social and political matters, मतलब की समाजिक और राजनीती मामले से कुछ जूड़ा हुआ हो, and of the 19th century में new visual culture ने अपना shape लिया, जिसमें large number of printing press को बैठाया गया, जो कि वह प्रिंट कर सकती थी visual copies, visual का मतलब की picture वाली copies को प्रिंट कर रही थे, और यह material बहुत easy हो जा रहा था, पढ भी वर्मा जैसे चित्रकार बड़े पहमाने पर images को तैयार किया करते थे, और poor wood engraver जो थे उन्होंने set up किया wood block shops, near letter presses, wood engraver का मतलब की जो लकडियों पर कलाया designing बनाता है, उन लोगों ने किया कि लेटर प्रिंट के नजदे की wood blocks shops को लगाया, जैसा कि आप यहां पे देख आ रहे हो, इसते कि आओगा कि जिसको भी designing करवानी हो, वह wood block shop पे आएगा और designing करवा लेगा, साथ इसताथ जो गरीब थे, वह कलेंडर को खरीदा करते थे और decorate यानि कि सजाया करते थे अपने दिवालों को, कुछ समय बाद 1870 में, cartoon and caricature को पब्लिस किया जाने लगा newspaper में, इसमें इंडियन का मजाब उड़ाया जाता था, जिनोंने अपनाया हुआ था western culture, यानि कि पच्चिमी संस्क्रीति को जिसने अपनाया हुआ था, उसका वलोग मजाग उड़ाते थे, अब बात कर लेते हैं, women and print के बारे में, women important reader के साथ एक अच्छी writer भी बनी, औरतों के education क प्रतिव कुछ थाड़ थी, आए जानते हिंदूस में क्या थाड़ थी, इसमें यह था कि अगर औरते पड़ी लिखी हो जाती हैं, तो यह विड़ोड यानि कि विद्वा हो जाती हैं, विद्वा का मतलब कि जिसका पती मर गया हो, मुस्लिम में यह थाड़ थी कि यह उनकी बात ना मान कर, फिर भी उसने सिक्रेटली ओर्दू को सीखा, रसुंद्री देवी की स्टोरी भी जान लेते हैं, इस्ट बंगाल, यडली 19th सेंचूरी, रसुंद्री देवी, मैरिड यानि की विवाईज हुई थी, और्थोडोक्स हिंदू फैमिली से, और उन्ह उन्होंने learn and write करना सिखा था कीचेन में, कुछ समय बीतने के बाद उन्होंने अपना खुद का आटो बायोग्राफिय लिखा, जिसका नाम था अमर जीबाद, जिसको पब्लिष्ट किया था 1876 में, यह पहली full-length आटो बायोग्राफिय थी, जिसको पब्लिष्ट किया था Bengali language में, कहलाज बासनी देवी की भी स्टोरी जान लेते, यह एक Bengali woman थी, 1860 में उन्होंने बुक लिगी और उन्होंने इसमें highlight किया कि और तो का experience कैसा है, उन्होंने इसमें बताया कि और ते घर में कैसे कैदियों की तरह बंद रहती है, उनकी ज्यान को ना समझना, यानि क Captain Ignorance, Force किया जाता है, कठिन घहरेलू कारे करने के लिए, उन्होंने यह भी बुक्स में लिखा था, जिन लोगों की उन्होंने सिवा की, उन्हीं लोगों ने उनके साथ अन्याय किया, ताराबाई सिंड और पंडिता रामबाई, 1880 महराष्टरा के बारे में जान लेते हैं, उन्होंने बुक्स को लिखा, मिजरेबल लाइपस, यानि कि दुखी जीवन पर बुक्स को लिखा, अब परकाश हिंदू-मुश्लिम के लिए, इसपेसले विद्वाओं के लिए, यान कि जिसके पती मर गए हूँ, उनके जीवन के बारे में लिखा कि इनका जीवन कैसे कड़ता है, तमील ओमेन के बारे में जान लेते हैं, उन्हें नोवेल्स पढ़कर बहुत खुसी मिलती थी, उन्होंने बताया कि मेरा संसार बहुत छोटा है, मुझे आदा से ज्यादा मेर जुआओं का दोबारा साधी करना, नेशनल मुवमेंट, कुछ अदर टॉपिक्स भी थें, आये जान लेते हैं, जैसे कि हाउस होल्ड, पैसन लेसन, सीरियलाइज नोवेल, सौर्ट इस्टोरीज, पंजाब और फॉक लेटरेचर, राम चड़्डा ने एक किताब लेकिती जो कि बहुत तेज बिकने वाली थी, जिसका नाम था इस्तरी धर्म विचार, और दखल सा ट्रेक सोसाइटी ने भी पब्लिश की, जो कि सस्ती बुक थी और मिलती जुलते मेसेश थें, इस्तरी धर्म विचार से, बेंगॉल और बैतला, बेंगॉल में एक एरिया है, दब यहाँ पर प्रिंटिंग की जाती है पॉप्लर बुक्स की, जहां से बाई कर सकते हैं सस्ती सस्ती एडिसन, रिलिजिस ट्रेक और स्क्रिप्चर्स, अपनी अगली सब टॉपिक है, प्रिंट एंड पूर पीपल, 19th सेंचूरी, सबसी सस्ती और छोटी बुक खरीदे जाने मतराज टाउन के मार्केट से, यही नहीं, बलकि पब्लिक लाइबरीरिस को सेट अप किया गया, यहली 20th सेंचूरी में, जिससे क्या हो कि बुक की एक्सेस बढ़ जाएं, और इस लाइबरीरिस को मोश्टली लोकेड़ किया गया था, सिटीज एंड टाउन्स में, कुछ र अराष्ट में उन्होंने बताया था, अगेंस्ट कास सिस्टम के बारे में, इरोड वन का टपा राम स्वामी नेकर, मदरास में उन्होंने भी बताया था, अगेंस्ट कास सिस्टम के बारे में, कासी बबा, कानपूर, मेल वरकर से थें, जुन्होंने बताया था, छोटे और बड़े का सवाल 1938 में जिन्होंने लिंग करकर बताया था Class and Cost Exploitation के बारे में सुधर्शन चक्र, पेन नेम आफ कानपूर मिल वर्कर उन्होंने वर्क किया था सची कविताय पर 1935 to 1955 By the 1930, बैंगलोर कॉटन मिल वर्कर सेटप किये libraries को खुद को educate करने के लिए वो follow कर रहे हैं थे foot steps of Bombay मिल वर्कर का और इस libraries का परचार यानि की sponsor किया जा रहा था Social reformers लोग के द्वारा जो भी educate होना चाहता था वो इस मिल वर्कर में जाकर educate हो सकता था Now, come to the next topic which means last topic of this chapter Print and censorship पहले censorship का मतलब जानते हैं जब किसी भी तरह की speech और communication पर control रखा जाए या check रखा जाए कोई भी content ऐसा है जिससे बहुत तरह की objection ओड़ सकते हैं problem खड़ी हो सकते हैं इन सभी को ठीक करने के लिए हम censorship को apply करते हैं तो आए जानते हैं detail में एक word में बोलू तो बुराईों पर control लगाना यह जो print था large मात्रा में communicate किया जाता था check on public communication content 17,19,8 press के पास पूरी freedom थी जाए जो print कर सकता था कोई भी restriction नहीं था और जो colonial officer थें उनका भी ध्यान नहीं था censorship पर कि लोग क्या पढ़ रहे हैं क्या print किया जा रहा है प्रेसों के द्वारा उनका ध्यान इस पर तब आया जब Englishman ने criticize कर दी उसी company को यानि कि colonial officer के बारे में यह चाप दिया और जो colonial officer है वो पूरी घबरा गई इनी सब के कारण 1820 कलकता सुप्रीम कोट ने पास किया rules and regulation जिसमें क्या हुआ कि प्रेस की power को limited कर दिया गया यानि कि उनकी freedom को छीन ली गई और उन पर rules and regulation applied कर दिया गया कि आप यहीं चाप सकतें उसके अलामा कुछ और नहीं चाप सकतें इससे क्या हुआ कि कुछ editors sad हो गए यानि कि दुखी हो गए कि उनकी power छीन ली गई है यह सब हो जाने के बाद 1835 में English and local newspaper editor ने file petition फिल की file petition का मतलब की formal request governor benton के पास प्रेस वालों ने petition फाइल में लिखा हमारी freedom को वापस किया जाया और इस request को approved भी कर दिया गया उनके उस approval के बाद कॉलियन officer Thomas Maculay उन्होंने new laws को बताया कि प्रेस वालों को उनकी freedom दे दी गई है सब ठीक ही चल रहा था लेकिन फिर से एक बार सब कुछ बदल गया यह किस्सा था The Revolt of 1857 जितने भी local newspaper editors थे वो सब लोग next list बन गया जिससे सभी लोगों के अंदर देश भक्ती जाग जाए फिर से कॉलियन officer ने सोचा यह तो चेक करना पड़ेगा क्या प्रिंट हो रहा है तो एक बार फिर से वर्नाकुलर प्रेस एक को पास किया गया जिसमें बताया गया कि local newspaper के बारे में पूरी tracking रखी जाएगी यानि कि क्या प्रिंट हो रहा है या पूरा देखा जाएगा अगर कुछ गलत पाया जाता है newspaper में तो इसको पहले एक बार warning दी जाएगी अगर यह गलती दोबारा से दोराता है तो इस newspaper को siege कर दिया जाएगा यानि कि जप्त कर दिया जाएगा एक घटना पंजाब वालों के साथ हुई 1907 में पंजाब revolutionaries को अपने देश से ही भगा दिया गया 1908 में बाल गंगा धर तिलक ने अपने newspaper केसरी में लिखा पंजाब revolutionaries के घटनाओं के बारे में उन्होंने लिखा कि colonial officer कैसे गलत कर रहे हैं उनकी activities कैसे गलत हैं और पंजाब वालों को गया क्या problem फेस करनी पड़ी यहां सब तो ठीक था यह newspaper colonial officer ने पढ़ दिया तो उनको गुस्सा आया बाल गंगा दर तिलक को डारेट उठा के जेल में डाल दिया और मैंने आपका chapter भी कटम कर डाल और अगर आपने यहां तक वीडियोस को देखिए तो प्लीज वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट में सरद विया ओपी लिख के जाएगा अगर chapter समझ आया हो तो बाबाई